हेलो बच्चों, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। बच्चों आशा करता हूं कि आपकी पेपर अच्छा जा रहा होगा। बच्चों आज हम आपके लिए क्लास टेंथ के बच्चों के लिए सामाजिक विज्ञान के सिलेबस लाए हैं जो बोर्ड ने जारी किया था। तो बच्चों इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हमारे जो सत्तर नंबर जो सामाजिक विज्ञान से पूछे जाते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं और कौन कौन से हमारे इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जो हमारे बोर्ड के परीक्षाओं में आ सकते हैं और हम लोग कितना पढ़ लेंगे कि आराम से सत्तर में सत्तर अटेम्प्ट कर लेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी कर दें और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। तो चलिए देखते हैं कि सत्तर में सत्तर पाने के लिए हमको कितना पढ़ना पड़ता है और कहाँ कहाँ से हमारा पूछा जाता है। तो मेरे बच्चों यहाँ पर देखो, सबसे पहले यहाँ पर हमारा चार बुक है। चार बुक में एक इतिहास, एक भूगोल, एक नागरिक शास्त्र, एक अर्थशास्त्र है। तो बच्चों हमारा देखो इतिहास में बीस नंबर का पूछा जाएगा, भूगोल से बीस नंबर पूछा जाएगा, पंद्रह नगर नागरिक से पूछा जाएगा और इकोनॉमिक्स से यानी अर्थशास्त्र से पंद्रह नंबर पूछा जाएगा, यानी टोटल सत्तर नंबर हो जाएगा और तीस नंबर हमारे स्कूल से मिलते हैं। तो देखो बच्चों सबसे पहले आपको भी पता है कि बीस हमारे एमसीक्यू आ रहे हैं, बहुविकल्पी आ रहे हैं, तो पाँच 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 सभी एमसीक्यू, पाँच एमसीक्यू इतिहास से आएंगे, पाँच भूगोल से आएंगे, पाँच नागरिक शास्त्र से आएंगे और पाँच हमारे अर्थशास्त्र से आएंगे। ठीक है बच्चों, ये मत समझना कि सब केवल इतिहास से आ जाएगा, सब केवल भूगोल से आ जाएगा, नहीं बच्चों, पाँचों से चारों से पाँच पाँच करके हमारे एमसीक्यू पूछे जाएंगे। तो सभी को बराबर पढ़ के जाना है। हम आपको एमसीक्यू का पूरा सिलेबस बताएंगे। ठीक है, अब देखो, अब आओ देखते हैं, सबसे पहले बात करते हैं इतिहास की। हमारा देखो बच्चों इतिहास हमारा बीस नंबर का आएगा, जिसमें से पाँच हमारा तो बहुविकल्पी हो गया, बचा कितना पंद्रह। पंद्रह में बच्चों पाँच हमारा हो जाएगा मैप भर के, मैप भरने के लिए पाँच नंबर का आएगा। अब बच गया दस नंबर। अब बच्चों दस नंबर में छः नंबर में एक क्वेश्चन आएगा और एक क्वेश्चन चार नंबर के आएगा, तो टोटल बच्चों हमारा हो गया बीस नंबर। ठीक है बच्चों, दस नंबर ये और पाँच एमसीक्यू के और पाँच हमारे मानचित्र के। तो बच्चों आपको मानचित्र भरना ही पड़ेगा। मानचित्र भरने का हम आपको टेक्निक बताएंगे। मानचित्र में कुछ खास नहीं आता, हम बताएंगे जो जो वही पढ़ लेना। ठीक है बच्चों, तो कितना आएगा बच्चों यहाँ से इतिहास से हमारे बीस नंबर आएंगे। तो आओ देखो इतिहास से हमारे बीस नंबर में कौन कौन, छः नंबर के एक क्वेश्चन, एक चार नंबर के, पाँच एमसीक्यू।
और पाँच हमारा आएगा मानचित्र से, तो दस और दस बीस हो गया। ठीक है बच्चों, तो देखो कौन कौन से इसमें से इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो देखो खंड वन से कौन कौन से आएंगे, ध्यान से सुनो। आएगा कि घटनाएं और प्रक्रियाएं, जिसे यूरोपवाद के मतलब राष्ट्रवाद का उदय और भारत के राष्ट्रवाद उदय, दोनों को मिलाकर नौ अंक आएंगे। यानी यहाँ से हमारे तीन बहुविकल्पी आएंगे और एक हमारा बच्चों आएगा छः नंबर से। ठीक है बच्चों, तीन बहुविकल्पी यानी हमारे इकाई खंड व से आएंगे, खंड नंबर वन से आएंगे। ठीक है, तो इसमें देखो बच्चों क्या क्या टॉपिक पढ़ लेना है। इसमें मेन टॉपिक ये पढ़ना है, मेन इसमें भारत के राष्ट्रवाद वाला ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जैसे कि खिलाफत, असहयोग, विभिन्न आंदोलन के बारे में ये वाला पहला लाइन और नमक सत्याग्रह, ये दो टॉपिक हमारा बहुत ही अति इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है बच्चों, इन, इन दोनों टॉपिक पे हम लोग पूरा डिटेल में बात करेंगे। हमने इसका नोट्स बना लिया, आपको दे देंगे। ठीक है बच्चों, अब देखो उस प्रकार हमारा खंड क से हिस्ट्री में जो खंड क है, खंड क से भी कितना नंबर का आएगा, छः नंबर का पूछेगा। अब देखो बच्चों, इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, एक है हमारा उपनिवेशवाद, एक है हमारा वैश्वीकरण की शुरुआत। छः नंबर में आएगा मेरे बच्चों, छः नंबर में आएगा। ठीक है, तो आराम से इसको पढ़ के जाना। दो टॉपिक, उपनिवेशवाद और हमारा वैश्वीकरण की शुरुआत कब हुई थी, विश्व अर्थव्यवस्था की पुनर्निर्माण कब हुई थी, जब मंदी हो गया था तो मंदी आने के बाद हम कब हम लोग फिर अपना शुरुआत किए, ये वाला टॉपिक पढ़ना है। तो इस प्रकार से हम लोग बीस नंबर उठाएंगे। और उसके बाद देख लो मानचित्र से क्या क्या आएगा बच्चों। मानचित्र से हमारा मेनली आएगा क्या कि भारत के जो राष्ट्रवाद है उनको दर्शाना है कि कहाँ कहाँ हुआ था। फिर आपको बताना है कि जो राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था कहाँ हुआ था बच्चों, एक कलकत्ता हुआ था 1920 में, नागपुर हुआ था दिसंबर में 1920 में। बस आपको मैप ऐसे दिया जाएगा, भारत का मैप आपको दिया जाएगा बना के, बताना है कि कोलकाता कहाँ है, नागपुर कहाँ है, मद्रास कहाँ है, और आपको लाहौर बताना है लाहौर कहाँ है। ठीक है, बस आपको पॉइंट बता देना है, तो यही आएगा। फिर आएगा मानचित्र में भरने के लिए चंपारण किधर है, खेड़ा किधर है, अहमदाबाद कहाँ है, देखो यहाँ पर लिखा भी है गुजरात में है, अमृतसर कहाँ है, पंजाब में है, चौरी चौरा कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है, डांडी कहाँ है, गुजरात में। जो जो बता रहा हूँ यही सब पूछा जाएगा। तो बताओ बच्चों, चंपारण कहाँ है, बिहार में। मैप में आपको भरना है कि कहाँ चंपारण है। एक मैप का हम पूरा डिटेल में वीडियो बताएंगे। जो जो बता रहा हूँ इसमें जो टॉपिक दिया है इसके बाहर कुछ नहीं आएगा, ये बोर्ड ने खुद जारी किया है। ठीक है मेरे बच्चों, चलो अब आओ देखते हैं भूगोल से पूछे जाने वाले सवाल। ठीक है, अब देखो भूगोल से भी हमारे 20 नंबर आएंगे, जिसमें हमारा इकाई वन से 9 नंबर आएगा। अब देखो समकालीन जो भारत है भूगोल वाला चैप्टर, वहाँ से 20 आएगा। 5 हमारा एमसीक्यू, 5 हमारा मानचित्र से भरा हुआ और 6 नंबर का एक सवाल और 4 नंबर का एक सवाल, तो टोटल हमारा कितना हो गया, 20 हो गया। तो देखो इसमें से हमारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कौन सा सवाल है। एक आएगा संसाधन के बारे में, कौन कौन संसाधन, वन संसाधन, जीव संसाधन, जल संसाधन, कृषि संसाधन। संसाधन से रिलेटेड हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आएंगे। ठीक है बच्चों, तो इसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट हमारा देख लो कौन है, संसाधन के बारे में पढ़ लेना, जल संसाधन के बारे में फिक्स है कि पूछा जाएगा। ठीक है बच्चों, चलो तो यहाँ से हमारे 9 नंबर के आएंगे, 3 बहुविकल्पी आएंगे और 6 नंबर में एक पूछा जाएगा क्वेश्चन। ठीक, अब आगे देखो फिर पूछा जाएगा कृषि से, इसमें से 6 नंबर पूछा जाएगा। इकाई 2 से खनिज के बारे में और ऊर्जा संसाधन से 6 नंबर के आएंगे और हमारे 5 नंबर और हमारे 5 नंबर फिर मानचित्र भरने के लिए आएगा, यानी टोटल 10 नंबर मानचित्र भरने के लिए आता है। एक मानचित्र भूगोल से आता है 5 नंबर का और एक मानचित्र इतिहास से आता है 5 नंबर का। उसमें हमने बताया ना जगह का नाम भरना है, इसमें आपको नदी का, बांध का, यही सब बताना है, मिट्टी बताना है कहाँ कौन मिट्टी पाया जाता है, धान कहाँ पाया जाता है, चाय पत्ती कहाँ ज़्यादा उगता है। चित्र भारत का रहेगा उसी में ऐसे ब्लर कर देना है, चित्र उसी में रहेगा ब्लर कर देना है। देखो खासकर बांध कौन कौन पूछेगा, सलाल बांध, भाखड़ा बांध, टेहरी बांध, राणा प्रताप सागर, सरदार सरोवर, हीराकुंड, जो जो बता रहा हूँ बच्चों यही आएगा, क्योंकि ये यूपी ने जारी किया हुआ मॉडल सेट है। अब सुनो, अब सुन लो क्या आएगा कृषि से, तुंगभद्रा कहाँ है, यूपी में है, तो सब ए टू जेड जो बता रहा हूँ वही आएगा। अब सुनो कृषि से आएगा, कृषि से क्या आएगा कि चावल गेहूं का कहाँ उत्पादन है, मैंने बताया ना, गन्ना का, चाय का, काफ़ी का, रबर का, कपास का, जूट का। एक स्पेशल वीडियो ला रहा हूँ, जो बताऊंगा उतना पढ़ लेना, छाप के आ जाओगे 10 नंबर। मानचित्र में तो गलती नहीं करोगे, क्योंकि मानचित्र एकदम दसों का दसों सही मार दोगे। भारत का मैप आपको पेपर में दिया जाएगा, उसी में 2 मानचित्र दिया जाएगा, एक दिया जाएगा भूगोल के लिए, एक दिया जाएगा इतिहास के लिए। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है ना? और कोई दिक्कत है तो कमेंट करके बता सकते हो, हम एक एक कमेंट सभी बच्चों का पढ़ते हैं। अब सुन लो, अब हमारा इकाई 3 लोकतांत्रिक यानी नागरिक शास्त्र, यहाँ से भी 15 नंबर आता है। सबसे पहले देखो 5 बहुविकल्पी आता है, छः नंबर का एक क्वेश्चन आता है और चार नंबर का एक क्वेश्चन आता है। इसमें मानचित्र नहीं आता है, मानचित्र केवल पाँच और पाँच नंबर इतिहास भूगोल से आता है, इसीलिए वो बीस बीस नंबर का हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो अब यहाँ से देखो इसमें क्या है सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक कि सत्ता की साझेदारी क्यों इम्पोर्टेंट है। सत्ता की साझेदारी, जाति की समझदारी, धर्म की साझेदारी, लैंगिक मसले, लैंगिक मतलब बच्चों की आदमी और पुरुष में अंतर, ये सब हमारे क्या है, भेदभाव है। हमारे समाज में सब भेदभाव होता है। वोट चुनाव जो होता है जाति पे होता है, धर्म पे होता है। लोकतंत्र क्या है, यही सब पूछा जाएगा हमारे पंद्रह नंबर में। ठीक है बच्चों, अब सुनो तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट देख लो, सत्ता की साझेदारी के बारे में, संघवाद के बारे में पढ़ना है, और उसके बाद लोकतंत्र के बारे में, जाति के बारे में, धर्म के बारे में, लैंगिक मसले के बारे में पढ़ना है। फिर उसके बाद कौन कौन से हमारे इम्पोर्टेंट आंदोलन थे उसके बारे में हल्का फुल्का पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद देखो बच्चों, अब अगला क्वेश्चन, अब अगला हमारा पार्ट है आर्थिक यानी अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र से देखो बच्चों क्या क्या पूछा जाता है। इकोनॉमी से भी हमारे पंद्रह नंबर के पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब देखो यहाँ से पंद्रह नंबर जो पूछे जाते हैं, नौ नंबर जो आते हैं हमारे विकास से पूछे जाते हैं कि विकास कैसे होगा, और फिर हमारा छः नंबर एक और आता है, वहाँ से बहुविकल्पी आता है। टोटल इसमें भी हमारा पाँच नंबर का एमसीक्यू आएगा, छः नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और चार नंबर का हमारा एक क्वेश्चन आएगा, यानी यहाँ से भी पंद्रह नंबर का आएगा, मानचित्र इसका नहीं आएगा। तो अब इसमें देखो सबसे इम्पोर्टेंट कौन टॉपिक है, यहाँ पर देखो विकास जो होता है, राष्ट्रीय आय, प्रति व्यक्ति आय, ये सब पूछेगा। आय कितना है, मृत्यु दर कितना है, शिशु मृत्यु दर कितना है, ये सब हमारे क्या है बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, विकास वाला टॉपिक एकदम पढ़ना है। ठीक है, और उसके बाद अगले देखो कौन टॉपिक हमको पढ़ना है, यहाँ पर भारतीय अर्थ अर्थव्यवस्था का क्षेत्र पढ़ना है कि रोजगार क्या है, कार्य क्षेत्रों का विभाजन, संगठित असंगठित, ये सब क्या है बच्चों हम लोगों को पढ़ना है। ठीक, उसके बाद और देखो छः नंबर हमारा यहाँ से पूछा जाता है भूमंडलीयकरण भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में, वैश्वीकरण के बारे में। यहाँ से फिक्स है बच्चों, वैश्वीकरण एकदम बहुत तगड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वैश्वीकरण के बारे में हम एक स्पेशल अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि वैश्वीकरण हमारा हो सकता है तो दस नंबर कम से कम पूछेगा। ठीक है बच्चों, वैश्वीकरण हमारे इतिहास में भी है और यहाँ पर भी है, दोनों से उठा के दस नंबर पूछ देगा। ठीक है, अब देखो और कौन कौन टॉपिक इम्पोर्टेंट है, उपभोक्ता अधिकार पढ़ लेना है कि उपभोक्ता का शोषण कैसे किया जाता है, कि उसके उपाय बताओ, ठीक है, कारण बताओ क्यों किया जाता है, जागरूकता बताओ, ठीक है बच्चों। इतना पढ़ना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। चारों बुकों के बारे में बता दिया हमने आपको, ठीक। आपको जो जो बताया है इतिहास से बता दिया, बीस नंबर आएगा। इसका इम्पोर्टेंट टॉपिक एक बार और सुन लो, यूरोप का राष्ट्रवाद के बारे में हल्का फुल्का, मेन इसमें है भारत का राष्ट्रवाद, अति इम्पोर्टेंट, जिसमें खिलाफत, असहयोग आंदोलन, नमक सत्याग्रह, तीन टॉपिक आपको एकदम रट लेना है। तीनों टॉपिक पर हम स्पेशल आपको वीडियो बनाएंगे, ठीक है बच्चों। अब सुनो, यहाँ पर देखो, अब सेकेंड नंबर जो जीविका अर्थशास्त्र है, यहाँ से भी छः नंबर आएगा। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है उपनिवेशवाद और वैश्वीकरण की शुरुआत, ठीक है बच्चों। अब अगला देखो, उसके बाद मानचित्र से हमारे पाँच नंबर के पूछे जाएंगे। पाँच नंबर में इसमें हमारे बच्चों ज़्यादातर राष्ट्रीय कांग्रेस की जो अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में, नागपुर में, उसके बाद मद्रास में और लाहौर में, ये सब हमारे पूछे जाएंगे कि लाहौर कहाँ है, मद्रास कहाँ है। मैप आपको दिया जाएगा, वहाँ पर चित्र बनाना है। फिर आपको बताना है कि जो जो आंदोलन हुआ है, चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद, अमृतसर, चौरी चौरा और डांडी, ये जो छः है, ये नहीं छः को बताना है कि मैप में बताओ ये किधर है। यहाँ से आपको पाँच नंबर उठा लेना है, ठीक है बच्चों। बताना है कि चंपारण कहाँ है, तो आपको एकदम मैप देंगे, मैप आपको दो दिया जाएगा, दोनों में उसमें भरना रहता है, ठीक है बच्चों। अब देखो उसी प्रकार भूगोल से हमारे कितने नंबर के आएंगे, बीस नंबर के आएंगे, जिसमें से दस नंबर का हमारा क्वेश्चन आंसर आएगा, पाँच एमसीक्यू और पाँच हमारा मानचित्र आता है, ठीक। अब इसमें देख लो सबसे इम्पोर्टेंट जल संसाधन के बारे में पढ़ना है, संसाधन कौन कौन से हैं वो पढ़ना है। उसके बाद कृषि वाला पढ़ लेना, और उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट है खनिज और ऊर्जा का संसाधन क्या क्या है, ठीक है बच्चों। चलो अब आगे देख लो एक बार। अब हमारा लोकतांत्रिक यानी कि नागरिक शास्त्र से हमारा पंद्रह नंबर का आएगा, छः नंबर का एक, चार नंबर का एक और पाँच एमसीक्यू, ठीक है। एमसीक्यू का वीडियो टेंशन मत लेना, इतना एमसीक्यू पढ़ा देंगे कि सब का सब तुम कर ले जाओगे। अब सुन लो कि नागरिक शास्त्र में सबसे इम्पोर्टेंट कौन टॉपिक है, सत्ता की साझेदारी क्यों है, लोकतंत्र के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी लोकतंत्र सत्ता की साझेदारी टॉपिक हमको क्या है पढ़ लेना है। जाति, धर्म और लैंगिक मसले कौन कौन से हैं वो हमको पढ़ना है, ठीक है बच्चों। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट हमारा टॉपिक है कि जाति की राजनीति और राजनीति की जाति पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये हमारे हर साल पूछे जाने वाले छः नंबर में क्वेश्चन है। तो एकदम पढ़ लेना कि जाति की राजनीति और राजनीति की जाति दोनों में क्या क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक है बच्चों। और चलो यहाँ देख लो और एक आंदोलन के बारे में हल्का फुल्का पढ़ लेना, ठीक है। अब देखो और एक यहाँ पर ये टॉपिक पढ़ लेना कि लोकतंत्र की चुनौतियाँ कौन कौन सी है, कौन कौन सी उनकी चुनौतियाँ है। एक टॉपिक पढ़ लेना, एक वीडियो बनाएंगे लोकतंत्र की चुनौतियों पे, आराम से पढ़ लोगे, एकदम कर ले जाओगे। अब यहाँ से आओ, अब अर्थशास्त्र, इकोनॉमी क्या है, पैसे के बारे में पढ़ना है, कैसे हम लोग का विकास होगा। वहाँ से आपको पंद्रह नंबर का पूछा जाएगा, विकास वाला चैप्टर एकदम पढ़ लेना है। आय, प्रति आय, शिशु मृत्यु दर, ये जो है हमारे टॉपिक हमारे बहुत ही अति महत्वपूर्ण टॉपिक है, ठीक है बच्चों। अब देखो उसके बाद हमारा इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ लेना है वैश्वीकरण, भूमंडीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था। एकदम डब्ल्यू टी ओ जो हमारा है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन, यही हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट है। यहाँ से दस नंबर भी आ जाएगा। यहाँ पर आपको छः नंबर दिख रहा है, इतिहास में भी पूछा जाता है कि वैश्वीकरण क्या है, ठीक है बच्चों। तो हमारा इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है वैश्वीकरण क्या है, इसका हम स्पेशल वीडियो बना देंगे, ठीक है बच्चों। जो जो बता रहा हूँ इतना ही पढ़ना है, अब इससे बाहर नहीं पढ़ना है, ठीक है। और देखो तीस परसेंट जो हमारा सिलेबस से बाहर हुआ है ये सब मत पढ़ना। यहाँ पर देखो तीस परसेंट जो हमारे सिलेबस से बाहर हो गया है, बच्चे ये भी पढ़ लेते हैं। क्या नहीं पढ़ना है, औद्योगिकीकरण का युग नहीं पढ़ना है, फिर हमको मृदर संस्कृति और आधुनिक विश्व नहीं पढ़ना है, फिर हमको विनिर्माण उद्योग नहीं पढ़ना है, मुद्रा और साख नहीं पढ़ना है। ये सब टॉपिक आपको नहीं छूना है, जो बताया हूँ ऊपर का यही सब पढ़ लेना है, ठीक है बच्चों। तो कमेंट करके बताओ कि तुमको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, एमसीक्यू पे टॉपिक चाहिए, एमसी एमसीक्यू पे टॉपिक चाहिए तो वो बताओ। तुमको क्या चाहिए, इतिहास पे चाहिए, भूगोल पे चाहिए, मानचित्र पे चाहिए, जल्दी से कमेंट करके बताओ। हम आपका जो जो कहोगे सभी का कमेंट पढ़ते हैं, सभी का हम जो जो कहोगे वीडियो उसके हिसाब से हम लोग बना देंगे, ठीक है बच्चों। और कमेंट करके ये भी बताओ कि पेपर आपका कैसा जा रहा है, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।